दुबाई यानी वो शहर जो अपने अजूबों के लिए जाना जाता है इसी शहर की बदोला शेखों के लिए का जाता है कि वल्ला अभी भी कुछ भी कर सकती क्यूंकि इन्होंने एक तो दुनिया की सबसे हुची इमारत बना डाली फिर जब इनका इससे भी दिलनी बरा तो खुद नहीं समुद्र में ये खुबसूरत सा आइलेंड बना दिया और फिर जब इनका इससे भी मननी बरा तो इन्होंने एक फ्यूचर वाला म्यूजिम बना दिया इनका हर एक काम ऐसा है कि आम आदमी की तो इनके काना में सुनकर होशी रुड़ जाएं अब एक और बार फिर से लोग दुनिया के होश रुडाने की तैयारी में लगे हुए है जी हाँ दोस्तों इस बार दुबई वालों का इरादा चांद को जमीन पर लाने का है अरा नहीं गबरावत ये असली चांद को जमीन बलाने की बात नहीं कर रहे है बलकि ये लोग असली चांद के जैसा ही एक होटेल बनाने जा रहे है जिसकी खासियत सुनकर लोग अभी सहरान है और तो दुबई ने से बनाने में अभी तो पांच अरब का बजट डिसाइड किया है लेकिन आपको बुर्ज खलीफा के बारे में तो पता ही है कि ये हभी भी लोग बजट शुरू कुछ और करते हैं और खतब कहीं और ही करते है ऐसे हम अब ये तो जानना दिल्चस्प भी रहेगा कि आके रोस्टेल में क्या होने वाला है चलिए जानते हैं तो दोस्तों दुबई अपना खुद का चांद बना रहा है असल में चंद्रमा के आकार का एक रिजॉर्ट होने वाला है इस चांद नुमा रिजॉर्ट का डिजाइन कैनिडा की कमपनी मून वर्ल्ड रिजॉर्ट इंक कर रही है इस चांद का आकार 735 वीट होगा और या गार करने वाली बात ये है कि इस चांद को बनाने में पांच अरब डॉलर लगने वाले है भारती रुपए में इसका केमपैरिजन करें तो दुबई चांद को अपनी जमीन पर तैयार करने में लगबग 40,000 करोड रुपए खर्च करने वाला है इसके लावा इस विशाल का है चांद को बनाने में 40 मैनों का समय लगएगा यानि कि लोगों के लिए मैं इस 4 सालों बनकर तैयार होगा वागा यार हम जिस चीज़ पर यकीन कने में सालों लगा देते हैं वहीं हभी भी लोग इतने वक्त में अजूबे बना कर तैयार कर देते हैं दुबई में पहले से ही कई सारे लग्शुरी और टूरिस प्लेस मौझूद हैं, जिन में दुबई मौल और अट्लांटिस बाम जो मेरा मौझूद है, लग्शुरी होटेल्स और मौल की लिस्ट में अब ये चांद भी जुड़ जाएगा। माना जा रहा है कि इस नए रिजॉर्ट में घूमने के लिए हर साल पचीस लाख लोग पहुचने वाले हैं, अरेवियन बिजनिस की बात करते हुए, मौन वर्ल्ड रिजॉल्ट इंग के को फाउंडर माइकल आर हेंडिसन ने कहा था, कि दुबई में चांद की थीम वाला ही ह शेयर की अर्थविवस्ता को और जान देने वाला है, इसे ऑस्पिटालिटी, इंटर्टेंड्मेंट, एडुकेशन, टेक्नोलजी और स्पेस टूरिजम जैसे सेक्टर्स को बढ़ावा मिलेगा, आपको सबसे मज़े की बात बताते हैं, असल में इस रिजॉर्ट में महमान मून शेटल पर सवार होकर नजारों का लिटफ उठा सकेंगे, ये मून शेटल लोगों को रिजॉर्ट के आसपास एक ट्राक पर भुमाने में सक्षम होगा, इसके ट्राक को रिजॉर्ट के स्ट्रक्चर के सेंटर में, गोलाकार में बराय जाएगा, माने आप दुबई मे अब लगबग पूरी तरह से असली अंतरिक्ष का सफर कर सकेंगे, आपको बता दे किस डिस्क के सबसे उपर ही मंजिला के 23 फीस्दी हिस्सा कसीनो, 9 फीस्दी नाइट क्लब्स और 4 फीस्दी रेस्टरॉंस को दिये जाएगा, इस रिजॉर्ट के लगशुरी छत का एक ट् सेकड में फैला हुआ होगा, जिसमें वेलनेस सेंटर, नाइट क्लब, तीन सो प्राइवेट स्काइविला और होटेल रूम मौझूद होंगे, ये जगा चांद की सता से भी गिरी हुई होगी, और इसमें एक लूनर कॉलनी भी शामल होगी, स्पेस टूरिजम का सस्ते हो उनने वाला है, उसकी टीटेल्स अभी पूरे तरह से बार नहीं आई है, पर ये तो तैह है कि ये बाकी अजूबों की तरह शांदारी होने वाला है, वैसे जब वजूबे की बात हो ही रही है, तो यार दुबई की म्यूजियम अब दे फ्यूचर का आप कैसे बूल सकते है स्टेनलेस टील से बनी इस नई बिल्डिंग को म्यूजियम अब दे फ्यूचर का नाम दिया गया है, और यार रोबाट की मदद से बनाई गई एक हजार चौबीस कलाकरतिया रखी गई है, दुनिया के सबसे खुबसूरत आकिटेक्चर के नमूनों में शुमार होने वाली इस बिल्डिंग को दुनिया की सबसे सुन्दर इमारत बताया जा रहा है, जिसको बनाने में नौ साल का वक्त लगा है, यह मूजियम विजिटर्स को स्पेशल मिशिन में भाग लेने के लिए प्रोचसाइद भी करता है, इनुवेशन के लिए आइडिया की भी बात करता है और आम सोच से बहुत दूर भविश्ची में ले जाता है, अब अगर इस मूजियम को बनाने में लगने वाले पैसों की बात करें तो लगबग एक हजार करोड रुपए है, पिछले दुनों दुबाई टूरिजम ने अपने एक नए एड़, Creating the Future वेशारो खान में भी इसे फीचर किया था, मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक साथ फ्लोर वाले म्यूजियम अफ़ फ्यूचर बिलिडिंग सततर मीटर उची और थीस जार वर्ग मीटर में इसका निर्माड हुआ है, और ये तुनिया की सबसे उची इमारत बुर्ज खलीफा से कुछी दूरी दुबाई फ्यूचर फाउंडिशन के मताबिक, म्यूजियम अफ़ फ्यूचर का उद्देश रोबोटिक्स और आटिविशल इंटेलिजन्स के शेत्र में तक्नीकी विकास और इनुवेशन को बढ़ावा देना है, पहले इसे 2021 में खोले जाने का लक्षी निर्धारित किय गया था, मगर बाद में संयुक तरव अमिरात की सरकार ने 22 वरवडी 2022 को अफचारिक तोर से से खोल दिया, हाला कि इस बीच इस आलिशान बिल्डिंग में कई एग्जिबिशन लगाए गए, म्यूजियम अप दे फ्यूचर दुनिया की सबसे मुश्किल से नरचनाओं में से एक है, इमारत के बार ही इससे में खिड़ किया है, यसे 3D टक्नीक से इस सरे डिजाइन किया गया है, जिस से लगता है कि इस पर अरवी लिपी में कविताय लिखी गई हूँ, म्यूजियम में साथ मंजिलें, तीन मंजिल बार अंतरिक संसादन विकास, इको सिस्टम, बा संगरालों में भी जगा दिये, इसके यूनीक आखिटेक्चर की वजए से इसने टिकला इंटरनाशनल बिल्डिंग अवर्ड भी जीता है, और अटो डिस्ट डिजाइन सॉफ्ट्वेर भी इसे दुनिया की सबसे नई और शानदार इमारतों में से एक बताता है, वैसे या या हर वो काम होता है जो अपने जैसे आम इंसान के दिमाग से परह हो। इस नई टकनीक से बादलों को एक विजली का चटका दिया जाता है जो बारिश पैदा करने के लिए एक साथ टकराते हैं। ड्रोन से कैसे होती है बारिश? अब आपके नमाग में सवाल आ रहा होगा कि यार ये ड्रोन से बारिश हो रही है। तो असल में इस टकनीक पर UAE के Rain Enhancement Science Research प्रोग्राम के निदेश है। अल्या अल्मजरूई ने कहा था कि ये ड्रोन एलेक्ट्रिक चार्ज एमिशन उपकरणों और कस्टमाइट सेंसर से लेस हैं। ड्रोन कम उचाई पर उडान बरेंगे और हवा के इयांस को एक इलेक्ट्रिक शॉक देंगे जिससे बारिश को बढ़ावा मिलेगा। इस तकनीक के अस्तिमाल बारिश को बढ़ाने के लिए किया जाता है। आपको क्या लगता है क्या यह सही है नहीं हमें कमेंट करके जरूरू बताएं। वीडियो कर आपको उसंदाई होते से लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना पुगले हैं।